यूनाइटेड नेशंस यानी संयुक्त राष्ट्र एक बहुत इंटरेस्टिंग खबर आ रही है। वो ये कि तकरीबन आठ ऐसे देश हैं कि जिनमें, जिनको जो है उनका वोटिंग राइट सस्पेंड कर दिया गया है। और यूनाइटेड नेशंस की तरफ़ से आ रही जानकारी के अनुसार इनका जो वोटिंग राइट है वो इसलिए सस्पेंड किया गया है क्योंकि इनके जो कुछ arrears हैं वो बकाया हैं, इनका जो कुछ पेमेंट करना है, अनपेड ड्यूज़ हैं, उसके कारण जो है ये ये कदम उठाया गया है। और ये बताया जा रहा है कि अगर आपके जो कंट्रीब्यूशंस पिछले दो साल के हैं यूएन को, अगर उससे ज़्यादा आपका बकाया है, आउटस्टैंडिंग पेमेंट्स हैं, आउटस्टैंडिंग ड्यूज़ हैं, तो जो है आपके मेंबरशिप को सस्पेंड कर दिया जाता है और पैसा देने पर जो है वापस आपका वोटिंग राइट जो है वो मेंबरशिप को नहीं, वोटिंग राइट को, वोटिंग राइट को सस्पेंड कर दिया जाता है। तो अब अब वो वोटिंग राइट आपको वापस मिल सकता है अगर आप जो अनपेड ड्यूज़ हैं उसको क्लियर कर दें। तो अब इसमें कौन कौन से देश हैं? तो इसमें है ईरान, वेनेजुएला, एंटीगुआ, कॉन्गो, इसी तरह के देश हैं। पनामा तो पनामा तो नहीं है, लेकिन ऐसे आठ देशों का जो है सूची है, मुझे अभी इतना ही नाम याद है। तो ये बहुत बड़ी खबर है, इंटरेस्टिंग खबर है। और ये भी बताया गया है कि अगर जो जो देश हैं अगर वो ये सब ये साबित कर सकें कि नहीं उनके नियंत्रण के बाहर कई चीज़ें हो चुकी हैं और इसलिए जो है वो अपना ड्यूज़ पे नहीं कर पा रहे हैं, तब उनका वोटिंग राइट सस्पेंड नहीं किया जाता है। इसका मतलब ये है कि ये सरकारें जो हैं वो अभी तक पेमेंट नहीं किया है जो भी इनके बकाया भुगतान है, और अभी तक इन्होंने कोई एक्सप्लेनेशन भी जो है मेरे ख्याल से यूएन को नहीं दिया है। तो इस बारे में हम और जानकारी जुटाने की कोशिश करते हैं और देखते हैं कि ये मामला एक्चुअली कहाँ से शुरू हुआ।